हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Exercise 3.4 का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं क्या है। Find the general solution from question fifth to nine. Question number five to nine हमने only general solution find out करने हैं। प्रिंसिपल सॉल्यूशन हमने फर्स्ट फोर क्वेश्चन में देख लिए कैसे फाइंड आउट करने थे। अब हमने जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट करने हैं, तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले हमें गिवन है cos four x equal to cos two x. तो हमें क्या करना है, इन दोनों फंक्शंस को एक साइड कर लो। तो cos four x इसको इस साइड लेके आएंगे तो माइनस का cos two x equal to zero. अब यहां पे मुझे क्लियरली दिख रहा है cos A minus cos B का फॉर्मूला मैं यहां पे अप्लाई कर सकता हूं। राइट डाउन कर देंगे, क्या होता है माइनस का two sine A plus B by two और sine A minus B by two, ये फॉर्मूला होता है। ए की वैल्यू क्या है फोर एक्स, बी की वैल्यू क्या है टू एक्स, इस फॉर्मूले के अंदर पुट कर दो तो क्या आ गया यहाँ पे माइनस का two sine four x plus two x by two sine of four x minus two x by two is equal to किसके है जीरो के। इसको सिंप्लीफाई करो, माइनस का टू साइन, यहां से टू से टू कैंसिल मत कर देना, ये एंगल का है ये बाहर है, ठीक है। माइनस का टू साइन फोर एक्स और टू एक्स कितना होगा six x, six x by two है तो यहां पे आ जाएगा three x. Next sine of four x में से टू एक्स गया कितना आ गया x, x O two x, two x by two करेंगे तो एक्स इक्वल टू जीरो। तो यहां पे हमारे पास दो Trigonometric Functions है, साइन थ्री एक्स है और साइन एक्स है, इनको इक्वल टू जीरो पुट करो। Sine three x equal to zero और साइन एक्स इक्वल टू जीरो। अब अगर मान लिया हमारा फंक्शन इस तरीके का आता sine x equal to sine y, तो हमारे जनरल सॉल्यूशन हमने प्रीवियस वीडियो में देखे थे किस तरीके से लिखे जाते हैं। अब हमारे पास है sine x equal to zero, तो साइन एक्स अगर इक्वल टू जीरो हो तो हमारा जो जनरल सॉल्यूशन लिखा जाता है वो x is equal to क्या होता है एन पाई, और एन बिलोंग्स टू जेड होता है, इस तरीके से लिखा जाता है। तो वही यूज करना है बस यहाँ पे। तो देखो यहाँ पे क्या है, साइन थ्री एक्स दे रखा है तो एक्स की जगह हम क्या रखेंगे three x is equal to n pi, और एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी एन पाई बाय थ्री। एक तो ये आ गया हमारे पास जनरल सॉल्यूशन। अब इस तरफ आते हैं, sine x equal to zero है तो sine x equal to zero तो एक्स इज इक्वल टू क्या होता है एन पाई। तो हमारे पास दो सॉल्यूशन आ गए, x is equal to n pi और x is equal to n pi by three.
और n belongs to क्या होगा, z। This is the answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा, कोई डाउट नहीं होगा। कोई प्रॉब्लम फील करे तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 6 क्या है। क्वेश्चन नंबर 6 के अंदर हमें गिवन है cos three x plus cos x minus में cos two x equal to zero. ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, तीन फंक्शन गिवन है तो पहले हम दो फंक्शंस को यूज कर लेंगे। तो कैसे करेंगे, cos three x plus cos x minus में cos टू एक्स, इसको रखेंगे एक साइड, इन दोनों पे यूज करेंगे फॉर्मूला किसका, cos A plus cos B का। साथ में हम यहाँ पे फॉर्मूला भी लिख लेते हैं, क्या होता है हमारा two cos A plus B by two और cos A minus B by two, ये फॉर्मूला होता है। अब ए की जगह थ्री एक्स, बी की जगह एक्स रख दो इसमें, तो क्या आ गया हमारा two cos three x plus x by two, इनको ब्रैकेट में लिखना चाहो तो लिख सकते हो, और cos of three x minus x by two, और माइनस में क्या है हमारा cos टू एक्स, इसको मत भूलना, कहीं भूल जाओ आप साथ में कि सर ये तो ध्यान ही नहीं रहा। अब यहाँ पे देखो क्या आया, टू cos थ्री एक्स और एक्स कितना हो गया, फोर एक्स को टू से डिवाइड करेंगे तो two x into cos of three x में से एक्स क्या टू एक्स, टू एक्स को टू से डिवाइड किया एक्स, माइनस में cos टू एक्स। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहां से देखो cos टू एक्स यहां पे भी है यहां पे भी है, कॉमन आ रहा है, निकाल लो इसको। Cos of two x common निकालना, अंदर क्या बच गया two cos x minus one equal to zero. इनको इक्वल टू जीरो जरूर रखना है क्योंकि गिवन भी है। अब हमारे पास दो सॉल्यूशन यहां पे भी निकल के आएंगे, एक तो सॉल्यूशन आएगा cos two x equal to zero और एक आएगा two cos x minus one equal to zero. ठीक है, अब यहां पे देखो cos two x equal to zero है, तो cos टू एक्स जीरो हो तो क्या होता है हमारा सॉल्यूशन, मतलब यहां पे लिखते हैं अगर मान लिया हमारा क्या है cos x equal to zero हो तो हमारा जनरल सॉल्यूशन आता है x is equal to two n plus one into में पाई बाई टू और n belongs to z, इस तरीके से लिखा जाता है, ये यूज करेंगे। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा two x equal to two n plus one into pi by two. X की वैल्यू निकाल लो, x is equal to क्या आ गया two n plus one pi by two, two जा क्या हो जाएगा फोर। ये आ गया हमारे पास जनरल सॉल्यूशन।
अब राइट साइड चलते हैं, यहाँ पे क्या आ जाएगा two cos x equal to minus one, right side जाएगा प्लस वन, तो कोस एक्स इक्वल टू क्या आ गया वन बाय टू। अब ये क्वेश्चन बन गया हमारे पहले फोर क्वेश्चन जैसा। इसको क्या किया जाए अब, अब देखेंगे यहाँ पे cos x equal to one by two कितने पे होता है, कोस पाई बाई थ्री पे, तो cos pi by three, cos से कोस कैंसिल, तो x is equal to क्या आया हमारा pi by three. Principal solution निकालना होता तो ये आ गया, हमें चाहिए जनरल सॉल्यूशन। तो जनरल सॉल्यूशन कैसे लिखा जाएगा इसका, x is equal to क्या होता है two n pi plus minus y cos में, तो यहाँ पे x is equal to क्या आ जाएगा two n pi plus minus y की वैल्यू क्या है पाई बाई थ्री, तो ये आ गया हमारा जनरल सॉल्यूशन। I hope आपको समझ में आ गया है, कोई डाउट नहीं होगा। कोई भी प्रॉब्लम किसी प्रकार की लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल का बहुत सारा सपोर्ट कीजिए, बस यही आपसे एक रिक्वेस्ट है। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन की स्टेटमेंट देखो क्या गिवन है, sine two x plus cos x equal to zero. भाई यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज किया जाए, अब यहाँ पे तो दोनों अलग अलग है, एक साइन का है एक कोस का है। तो भाई अब मेरे माइंड में एक फॉर्मूला आ गया साइन टू एक्स का। क्या होता है साइन टू एक्स का फॉर्मूला, जल्दी से सोचो। Sine two x is equal to होता है two sine x cos x. भाई देखो मैं बता रहा हूं कि फॉर्मूले ना मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं ट्राइगोनोमेट्रिक करते टाइम, तो भाई बिना फॉर्मूले के तो आप क्वेश्चन कर ही नहीं पाओगे। जिसको फॉर्मूले अच्छे से पता है ना, क्वेश्चन देखते ही पता लग जाएगा यहाँ पे ये फॉर्मूला लगना है, ये सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको सर कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगाएं, अपने आप आपका माइंड काम करेगा। अब यहाँ पे देखो साइन टू एक्स का फॉर्मूला लगा दिया हमने, two sine x cos x plus cos x equal to zero. अब ये बिल्कुल पिछले वाला क्वेश्चन बन गया, देखो कोस एक्स इसमें भी है इसमें भी है, कॉमन निकाल दो तो कोस एक्स बाहर आ गया, अंदर बच गया two sine x plus one equal to zero. Clear. अब यहां पे देखो एक तो हो जाएगा cos x equal to zero, एक आ जाएगा two sine x plus one equal to zero. Clear है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहां पे क्या करना है, जब cos x equal to zero given हो, cos x equal to zero, तब हमारा जनरल सॉल्यूशन जो होता है x is equal to क्या होता है हमारा two n plus one into pi by two और n belongs to z, यही तो होता है जनरल सॉल्यूशन। तो लिख दो यहाँ पे, तो cos x equal to zero है तो यहाँ पे x is equal to क्या आ जाएगा two n plus one into pi by two और n belongs to z।
एक जनरल सॉल्यूशन तो लिख दिया हमने, अब दूसरा निकालते हैं। यहाँ पे क्या आएगा, two sine x equal to plus one right side जाएगा तो minus one, sine x equal to क्या आ गया, माइनस का वन बाई टू। ठीक है, अब इसको देखो, sine x equal to minus one by two कितने पे होता है हमारा, पाई बाई सिक्स पे, तो साइन पाई बाई सिक्स लिख दिया। अब देखो यहां पे इस तरीके से नेगेटिव आ जाए तो क्या बनाना होता है, after school to college. Sine है हमारा, नेगेटिव कौन से क्वाड्रेंट में होगा, थर्ड वाले में, क्योंकि हमें तो नेगेटिव वैल्यू चाहिए। थर्ड वाले में कैसे पहुंचा जाए, ये पाई होता है, पाई में कुछ ऐड करके पहुंच सकते हैं हम थर्ड में, तो इसको कैसे बनाएंगे हम, sine x equal to sine of pi plus ये जो वैल्यू है इसको ऐड कर दो, pi plus pi by six. पहुंच गए थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड में अपने आप नेगेटिव आ जाएगा बस। तो यहां से साइन से साइन कैंसिल, तो x is equal to क्या आ गया हमारा, सिक्स पाई और पाई कितना हो गया, सेवन पाई बाई सिक्स। तो प्रिंसिपल सॉल्यूशन निकालना हो तो ऐसे निकलता है, x is equal to seven pi by six. ठीक है, और दूसरा प्रिंसिपल सॉल्यूशन निकालना हो तो कैसे निकलेगा, जल्दी सोचो। नेगेटिव और, और कौन से क्वाड्रेंट में होगा, फोर्थ में। फोर्थ में आने के लिए क्या करना पड़ेगा, टू पाई में से सब्ट्रैक्ट, तो two pi minus pi by six करना पड़ेगा, ये वाला उससे आएगा। ठीक है, बट हमें तो इसकी जरूरत ही नहीं है, मैंने तो वैसे समझाया, प्रिंसिपल सॉल्यूशन भी आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। हमें चाहिए जनरल सॉल्यूशन। तो हमारे पास एंगल आया सेवन पाई बाई सिक्स, और साइन एक्स का हम सॉल्यूशन किस तरीके से लिखते हैं ये आपको क्लियरली पता है। Sine x equal to sine y हो तो हमारा सॉल्यूशन जो लिखा जाता है x is equal to n pi plus minus one की पावर एन इंटू वाई। यहां पे लिख दो x is equal to n pi plus minus one की पावर एन इंटू वाई की वैल्यू क्या निकाल ली आपने, यहां से कंपेयर कर लो, sine x equal to sine y, y की वैल्यू है pi plus pi by six मतलब सेवन पाई बाई सिक्स, तो यहां पुट कर दो सेवन पाई बाई सिक्स और एन बिलोंग्स टू क्या रहेगा, जेड। तो ये आ गया हमारा जनरल सॉल्यूशन। एक ये आया था, एक ये आ गया, वो मैंने सिखाया था प्रिंसिपल सॉल्यूशन, जिसको पहले क्वेश्चंस में कोई डाउट रह गया हो तो यहां से क्लियर हो गया होगा। आई होप आपको समझ में आ गया है। कोई भी डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत सारा शेयर कीजिए। वैसे तो आप बहुत सारा सपोर्ट करते हैं चैनल के लिए, मुझे पता है, कमेंट करके भी बताते हैं। तो प्लीज़ एट्थ नाइन्थ के बच्चों में भी प्लीज़ एक बार आप सपोर्ट कर दीजिए, क्योंकि मैं आपसे कोई फीस चार्ज नहीं कर रहा हूँ। तो एक रिक्वेस्ट के तौर पे अपने टीचर की बात को मानने के लिए बस ये काम कर दो, एट्थ नाइन्थ के बच्चों में बहुत सारा शेयर करो चैनल को, प्लेलिस्ट में उनकी वीडियो अवेलेबल है। Thank you students for your support for me और for my channel. Thank you.